हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे ये चावल और दाल की बहुत ही डिलीशियस Idli, sambhar और chutney. ये इतनी स्वादिष्ट है कि आप देखते ही चट कर जाएँगे और इतनी स्पॉन्जी कि मुँह में घुल जाएगी। तो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं ये डिलीशियस Idli, sambhar और chutney की रेसिपी कि इसे बहुत ही आसानी से घर में हम कैसे बना सकते हैं। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी इडली। तो चलिए बनाते
तो इडली के लिए सबसे पहले हमें चावल और दाल को भिगोना है। तो हमने ये जो छोटे वाले अरवा चावल होते हैं, उसे तीन कप लिए हैं और एक कप हमने दाल लिया है। तो आप किसी भी चीज़ से मेज़रमेंट करें, उससे तीन कप चावल और एक कप दाल ले लें। इससे इडली आपकी बहुत ही अच्छी बनेगी। आप चाहे तो अरवा चावल के बदले उसना चावल का भी प्रयोग कर सकते हैं, उससे भी इडली बहुत अच्छी बनती है। अब हमें इसे भिगो देना है, या तो आप पूरी रात के लिए भिगो दें, नहीं तो कम से कम सात से आठ घंटे के लिए तो ज़रूर भिगो दें। तो ये देखिए, हमने ढक दिया है और अब सात से आठ घंटे हो चुके हैं और हमारा चावल और दाल दोनों बहुत अच्छी तरह से फूल चुका है। तो ये देखिए, जब आप उंगलियों से इसे तोड़ेंगे तो चावल और दाल दोनों टूट जाएँगे। तो इसी से पता चलता है कि ये काफ़ी अच्छी तरह फूल चुके हैं। तो अब हमें इसे पीस लेना है। तो हमें एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें चावल और दाल को छान कर अच्छे से पीस लेंगे। तो आपके जार में आप जितनी कैपेसिटी हो आप उतनी उतनी चावल ले लें और उसी में थोड़ा सा पानी डाल दें। और अभी हमें गाढ़ा गाढ़ा बैटर तैयार करना है, आप पतला बैटर ना बनाएँ क्योंकि अगर ज़रूरत होगी तो हम बाद में पानी डालेंगे। तो अभी हम सिर्फ थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही एक गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, हमने थोड़ा सा चावल दाल ले लिया और उसी में थोड़ा सा पानी डाल लिया है और इसे हमने पीस लिया है। तो ये देखिए, अभी हमने ज़्यादा पतला नहीं पीसा है, इस तरह से पीसा है। तो इसी तरह से आप पूरे चावल दाल को पीस कर रख लें। ये देखिए, तो अब हम इसे दूसरे बर्तन में कर देते हैं और हमने सारे चावल दाल को इसी तरह से पीस लिया है। तो ये देखिए, अब हमें इसे भी फर्मानेंट होने के लिए सात से आठ घंटे के लिए रखना है। तो इसे भी आप या तो पूरी रात रख दें या फिर सात से आठ घंटे के लिए रख दें। गर्मी हो तो जल्दी ये फर्मानेंट हो जाते हैं, पर सर्दियों में थोड़ा देर लगता है। तो ये देखिए, हमने इसे ढक दिया है और सात से आठ घंटे के बाद हम देखेंगे तो हमारा बैटर फूल चुका होगा। तो ये देखिए, सात से आठ घंटे हो चुके हैं और हमारा बैटर भी फर्मानेंट हो चुका है इडली बनाने के लिए। पर अभी हमें इसमें कुछ और भी डालना है। आप चाहे तो अगर ये आपको ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ा पानी डालकर पतला कर दें, पर हमें इसकी कंसिस्टेंसी ठीक लग रही है। अब इसमें हमने आधा चम्मच के करीब बेकिंग सोडा डाल दिया है। इससे क्या होता है कि इडली बहुत ही अच्छी फूलती है और नरम बनती है।
सोडा डालने के बाद आप इसे अच्छे से चला लें। आप इसमें चाहे तो नमक डाल सकते हैं, ना चाहे तो ना डालें। तो इधर हमने इडली का जो बर्तन होता है उसमें पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो अब ये पानी उबल रहा है, तब तक हम सांचों में इडली को भर लेते हैं। तो सांचों में भरने से पहले आप उसमें तेल को ग्रीस कर लें, ताकि जब आप इडली को डालें तो निकालते वक्त बहुत आसानी से निकल जाए। तो सारे सांचों में हमने इस तरह से ग्रीसिंग कर ली है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे तरह से ग्रीस कर ले। और सांचों में डालने से पहले इसमें हमने आधा चम्मच नमक भी डाल दिया है। और नमक डालने के बाद आप एक बार अच्छे से चला लें। ये देखिए बैटर को आप, ये ज़्यादा पतला नहीं है, इसी तरह की कंसिस्टेंसी आप रखें। और अब धीरे धीरे सांचों में भर ले सारे बैटर को। बाहर गिरने तक ना भरें, जितना आए आप उतना ही भरें, क्योंकि फिर ये फूलेगा। तो ये देखिए हमने सारे सांचों में भर लिया है। और इधर हमारा पानी भी बॉयल हो चुका है। तो अब हम सारे सांचों को इसमें रख देते हैं। एक एक करके आप रख दें और इसे ढक दें। पाँच से सात मिनट में ही हमारी इडली बनकर तैयार हो जाएगी। तो अब हम इसे ढक देते हैं।
तो जब तक हमारी सारी इडलियाँ बनकर तैयार होती हैं, हम sambhar की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने एक कप के करीब अरहर दाल ली है और आधा कप के करीब चना दाल ली। आप चाहे तो इसमें मसूर दाल भी ले सकते हैं और अपने मनपसंद सब्जियाँ ले लें, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। तो सबसे पहले हमें दालों को धो लेना है। तो आप दोनों दालों को एक बाउल में डाल लें और फिर अच्छे से दो से तीन पानी से धो लें। तो ये देखिए हमने दाल को मिला लिया है और अब इसे धो लेते हैं। तो हमने दाल को धो लिया है। अब चलिए हम आगे की प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए हमने सबसे पहले एक कुकर चढ़ाया है और कुकर में थोड़ा सा तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब उसमें हम आधा चम्मच के करीब जीरा डालेंगे। तो ये देखिए हमने आधा चम्मच जीरा डाल दिया और इसी में हम दो तेज़पत्ता डाल देंगे। जीरा और तेज़पत्ता जब तड़कने लगे उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो जीरा और तेज़पत्ता तड़क चुके हैं। तो अब हम इसमें अपने कटे प्याज डाल देते हैं। आप एक बड़ा कटा प्याज ले लीजिए और उसे गुलाबी होने तक भून लीजिए। जब प्याज गुलाबी हो जाए उसके बाद आप इसमें सारी सब्जियां डालकर दो से तीन मिनट के लिए भून लें ताकि सारी सब्जियों का कच्चापन चला जाए। तो ये देखिए प्याज हमारा गुलाबी हो चुका है। अब इसमें हम अपनी बाकी की सब्जियां डाल देते हैं। तो हम सबसे पहले इसमें ये बीन्स डाल देते हैं।
और जो भी सब्ज़ियाँ आपने काटी हैं, फूल गोभी, मटर, टमाटर, गाजर, बैगन, कद्दू, आलू, जो भी आपने सब्ज़ियाँ रखी हैं उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें और फिर इसमें डाल दें और दो से तीन मिनट के लिए भून लें। इससे सारी सब्जियों का कच्चापन भी चला जाता है और जब हमारा sambhar बन के तैयार होता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आज हम सब sambhar को सिर्फ एक कुकर में बनाएँगे, अलग-अलग सब्जियों को उबालेंगे नहीं, ना ही अलग से दाल बनाएँगे। जो भी बनाएँगे हम इसी में बनाएँगे। तो इस तरह हमने सारी सब्जियों को डाल दिया है और इस तरह से आपको पहले डालकर चला लेना है और आंच को भी आप कम रखें, तेज़ ना करें। इसी में हम अब एक बड़ा कटा टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद भी आप सब्जियों को अच्छे से चला लें। तो ये देखिए, अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं, जैसे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही लाल मिर्च का पाउडर, तीखा आप अपने अनुसार रख सकते हैं, और एक बड़ा चम्मच हम डाल देंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच इसमें sambhar मसाला डाल देंगे। sambhar मसाला आप चाहे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और इसी में हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और अब सारी सब्जियों को फिर से अच्छे से चला लेंगे। इस तरह भूनते भूनते हम लोग को एक से दो मिनट या तीन मिनट तक भून लेना है, क्योंकि सब्जियों का कच्चापन चला जाए, उसके बाद हम इसमें आगे की प्रोसेस करेंगे। तो इस तरह से अब हम जब सब्जियों को भून लिया है तो अब हम उसमें दाल डाल देंगे। तो जो दाल हमने धोकर रखी थी उसे हम डाल देंगे। तो इस तरह से आप सारा दाल को डाल दें और दाल डालने के बाद भी एक मिनट के लिए भून लें। इस तरह से जो sambhar बन के तैयार होता है वो बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। वैसे तो sambhar बनाने के बहुत तरीके होते हैं, आप अलग से दाल को बना सकते हैं और सब्जियों को अलग से भून कर उसमें मिला सकते हैं, पर इस तरह से टाइम की भी बचत होती है और ये काफ़ी जल्दी बन जाता है। तो ये देखिए, दाल डालने के बाद भी हमने इसे भून लिया। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे आधा चम्मच के करीब, और इसी में हम करी पत्ता डाल देंगे। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। ये 10 से 12 करी पत्ता है। sambhar में इसका यूज करने से बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। तो उसे भी डालकर आप चला लें ताकि उसका फ्लेवर सारी सब्जियों में मिल जाए। और अब इसी में हम कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच डाल देंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, ना चाहे तो ना डालें।
और अब इसी में हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया पत्ता डालने के बाद भी आप इसे अच्छे से चला लें। तो ये देखिए, अब हमने अच्छी तरह से दाल और सारी सब्जियों को चला लिया है। आँच को अभी भी आप मीडियम ही रखें, तेज़ ना करें। अब इसमें हम ज़रूरत के अनुसार पानी डाल देंगे। तो हमने एक बड़ा कप पूरा पानी डाल दिया है। आप पानी इतना डालें कि सब्जियाँ पूरी तरह से उसमें डूब जाएं और पानी थोड़ा सा ऊपर तक रहे। और पानी डालने के बाद भी आप एक बार अच्छे से चला लें। तो ये देखिए, और अब आप कुकर का ढक्कन लगा दें और तीन से चार सीटी आने दें, तो आपका sambhar बनके तैयार हो जाएगा। तो हम तीन से चार सीटी आने देते हैं।
तो तीन से चार सीटी लग चुकी है। अब हम गैस बंद कर देते हैं और भाप को खुद से ही निकलने देते हैं।
चना दाल की chutney बनाने के लिए सबसे पहले हमें चना दाल को तीन से चार घंटे के लिए पानी में भिगो देना है। तो ये देखिए, भिगोने के बाद जब आप इसे तोड़ेंगे तो ये आसानी से टूट जाएगा। तो अब आप इसे पानी से छान लें। इसमें पानी ज़रा भी नहीं होना चाहिए। पानी से छानने के बाद अब हमें इसे भूनना है। तो आप एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दें, उसमें आधा चम्मच जीरा चटका दें और जब जीरा चटक जाए उसके बाद हम इसमें अपना दाल डाल देंगे। तो ये देखिए, दाल को जो हमने पानी से छान कर निकाला था उसे हम डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे। इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इतना भूनना है कि इसका कच्चापन चला जाए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा इसे भून देंगे और इसे लाल कर देंगे तो फिर ये पीसने में दिक्कत होगा। तो एक मिनट हो चुके हैं और हम अब दाल को बाहर निकाल लेते हैं और दाल को अच्छे से ठंडा होने देते हैं। तो ये देखिए, पाँच से सात मिनट में ही हमारा दाल अच्छी तरीके से ठंडा हो जाता है। तो अब आप एक मिक्सर जार लें और उसमें दाल को डाल दें और उसी के साथ इसमें तीन से चार लहसुन की कलियां और दो हरी मिर्च डाल दें और इसी में हम स्वाद के अनुसार लगभग आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसे बिना पानी की सहायता से ही आप पीस लें। आपको इसका पाउडर भी बनाना है तो ये आसानी से पीस जाती है। अगर आप पानी डालेंगे तो थोड़ा दिक्कत होगा। तो ये देखिए, हमने पाउडर बना लिया। आप इस पाउडर को आप एक हफ्ते तक भी रख सकते हैं, जब आपको मन करे तो आप बना लें। तो अभी हमको जितना बनाना है हम उतना एक बाउल में डाल लेंगे, बाकी हमने अलग प्लेट में रख दिया है, उसका यूज़ हम अभी नहीं करेंगे। जब हमें बाद में ज़रूरत पड़ेगी तब हम उसका यूज करेंगे। फ़िलहाल हमें जितना chutney बनाना है उतना पाउडर हमने ले लिया है।
और अब हम इसमें दही डालेंगे। तो दही अगर आपकी खट्टी हो तो आप कम डालें, दो से तीन चम्मच ही डालें और अगर खट्टी नहीं है तो आप इसमें आधा कप के करीब भी डाल सकते हैं और उसी से गीला कर लें। और अगर आपकी दही खट्टी है तो आप एक से दो चम्मच दही डालें और बाकी पानी से गीला कर लें। तो हमारी दही खट्टी नहीं है तो हमने आधा कप के करीब दही डाल लिया है। आधा कप में करीब सात से आठ चम्मच आते हैं। तो ये देखिए हमने दही से ही इसे गीला कर लिया। आप इसे अगर और गीला करना चाहते हैं तो इसमें पानी डाल दें। और अब हम इसमें तड़का लगाएँगे। तो इसके लिए हमने एक पैन में तेल डाल दिया है और उसमें जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें काला सरसों डाल देंगे। ये देखिए, ये जो काला सरसों का दाना होता है उसे आधा चम्मच डाल दें और उसी में कड़ी पत्ता डाल दें आठ से दस। और जब ये चटक जाए तो फिर इस तड़के को हम अपनी चटनी में डाल देंगे। तो ये देखिए हमने डाल दिया है और अब आप इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिला लें तो आपकी चना दाल की डिलीशियस चटनी बनके तैयार है, जो इडली के साथ या रोटी, पराठे, चावल किसी के भी साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए अब आप इसे दूसरे बर्तन में सर्व कर लें। हमने दूसरे प्लेट में डाल दिया और हमारी डिलीशियस चटनी तैयार है।
कुकर का भाप निकल चुका है तो अब हम कुकर को खोल के देखते हैं कि हमारा sambhar कैसा बना है। तो ये देखिए फ्रेंड, कितना देखने में खूबसूरत लग रहा है। सारी सब्जियाँ भी गल गई हैं और दाल भी अच्छे से गल गए हैं। तो अब हमें सब्जियों को अगर आप थोड़ा सा और मिलाना चाहते हैं तो इस तरह जो पोटैटो मैशर होता है उस तरह से आप इसे दबा दबा कर सारी सब्जियों और दाल को अच्छे से मैश कर लें, ताकि ये आपस में एक दूसरे से अच्छी तरह से मिल जाए और हमारा sambhar खाने में और भी टेस्टी लगे। तो ये देखिए दबा दबा कर जो भी सब्जियाँ खड़ी हैं उन्हें आप अच्छे से मैश कर लें और जो दाल भी हैं उन्हें भी मैश कर लें। तो हमने अच्छे से मैश कर लिया है, सारे दाल और सब्जियाँ आपस में मिल चुकी हैं। तो ये देखिए अब हमारा sambhar कितना टेस्टी लग रहा है। तो अब हम इसे दूसरे बर्तन में सर्व कर लेते हैं। इसमें हमने सारे मसाले और सब्जियाँ डाल चुके हैं, तो अब हमें इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। ये खाने के लिए बिल्कुल ही तैयार है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे दूसरे बर्तन में सर्व कर दिया है। और अब मैं आपको इसे नज़दीक से दिखाती हूँ ये कि ये देखने में कितना खूबसूरत और कितना टेस्टी लग रहा है। आप इसे चाहे तो खाते वक्त धनिया की पत्ती और करी पत्ता इससे गार्निशिंग कर सकती हैं, जो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। और खाने में तो ये टेस्टी है ही, क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी सब्जियों का यूज किया है। आप गार्निशिंग के लिए हरी मिर्च का भी यूज कर सकते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी डिलीशियस sambhar बनके तैयार है। बहुत ही खाने में टेस्टी है। तो अब चलिए हम अपनी इडली को भी देख लेते हैं। तो ये देखिए, इधर हमारी इडली भी तैयार हो चुकी है। तो अब हम आप कुछ भी चम्मच से दबा कर देख ले, अगर आपको इसमें बैटर लगा हुआ नहीं मिले तो यानी आपकी इडली तैयार है। अब हम गैस बंद कर देते हैं और इडली के सारे सांचों को बाहर निकाल देते हैं। जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद आप इसे चम्मच या चाकू की सहायता से बाहर निकाल लें। तो ये देखिए, हमने सारी इडलियों को बाहर निकाल लिया है और अब चम्मच की सहायता से इसे निकाल लेते हैं। तो इस तरह से आप एक चम्मच लें और इसके किनारों पर घुमाएं तो इडली बहुत ही आसानी से बाहर निकल जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे बाहर निकाल लिया है और ये कितनी मुलायम बनी है, बहुत ही स्पॉन्जी है। तो हमारी इडली sambhar और chutney बनके तैयार है। तो चलिए इसे अब सर्व करते हैं। ये बहुत ही मुलायम बनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इडली sambhar और chutney को खाने के लिए सर्व कर लिया है। ये देखने में बहुत ही डिलीशियस लग रही है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप sambhar का भी कलर देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है और इडली भी हमारी बहुत अच्छी बनी है और chutney भी बहुत डिलीशियस है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी स्पॉन्जी है, बहुत ही टेस्टी है। मैं आपको इसे तोड़ कर भी दिखा देती हूँ, ये अंदर से कितनी नरम है। तो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले, लाइक और शेयर का बटन भी दबा दें और ये इडली sambhar को एंजॉय करें। Thank you.